स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर engineering mathematics बीएससी स्टूडेंट। आज मैं आपके सामने बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ाने वाला हूं, that is classification of singularity. मेरे जो complex analysis के जितने भी वीडियोस है उसमें कुछ पर्टिकुलर टॉपिक्स रह गए थे, वो मैं आज आपके सामने लेके आने वाला हूं। तो आज मैं आपके सामने Singularity के बारे में आइडिया देने वाला हूं। प्लस जो मेरे प्रीवियस वीडियोस हैं complex analysis के, वो एक बार आप आई पे जाके देख लीजिए तो आपको बहुत अच्छा समझ में आएगा। फिर आप ये देखेंगे तो आपके लिए काफ़ी helpful रहेगा। तो इसमें बात करते हैं Singularity और क्लासिफिकेशन ऑफ Singularity में यहाँ पे नॉर्मली दो टाइप की Singularity होती है। One is isolated singularity, second one is non isolated singularity, right. तो आज मैं आपके सामने इंट्रोडक्शन दूंगा, क्लासिफिकेशन बताऊंगा, फिर जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें एक में पूरा आइसोलेटेड समझाऊंगा, एक में पूरा नॉन आइसोलेटेड समझाऊंगा, राइट। पर एक बार जस्ट इंट्रोडक्शन देख लेते हैं कि टॉपिक है क्या, क्लियर है। तो बात करेंगे सुन यहाँ पे कि isolated singularity हमारे पास, मतलब सबसे पहले Singularity और आइस को समझने से पहले हमें यहाँ पे जीरोस ऑफ द फंक्शन समझने की जरूरत है कि जीरो ऑफ द फंक्शन क्या होता है। Let f z be the function defined on a domain D, if there exists a point a belongs to D such that f is equal to zero, है ना, उस पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू क्या हो जाए, जीरो हो जाए, then a is said to be the zero of the function. For example मैं आपके सामने एक फंक्शन लेता हूं एफ जेड। मान लीजिए आपने एफ जेड लिया यहाँ पे z स्क्वायर अपॉन ई की पावर z ले लिया, राइट। ये हमारे पास एक फंक्शन ले लिया, क्लियर है। या ई की पावर z की जगह आप ऐसा ले लीजिए यहाँ पे z माइनस वन ले लीजिए, राइट, है ना। ये आपने ले लिया z माइनस वन, क्लियर है। तो आप देख रहे हो यहाँ पे कि इस फंक्शन को हम क्या रखें कि ये जीरो हो जाए, तो हम जानते हैं z is equal to zero पे ये फंक्शन हमारे पास क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो z is equal to zero इसका क्या होगा, जीरो ऑफ द फंक्शन होगा। अब बात करते हैं कि ऑर्डर ऑफ जीरो क्या होता है, ठीक है ना। चलो जीरो तो समझ में आ गया कि वो पॉइंट जिसपे फंक्शन की वैल्यू जीरो हो जाती है वो हमारे पास जीरो ऑफ द फंक्शन होता है। फॉर एग्जांपल एक और एग्जांपल लेते हैं, right, f z is equal to sine z, है ना। तो हम जानते हैं कि z is equal to zero पे जीरो हो जाएगा, z is equal to pi पे जीरो हो जाएगा, z is equal to two pi पे जीरो हो जाएगा, है ना। तो हमारे पास यहाँ पे z is equal to n pi जो होगा वो हमारे पास क्या होगा, इसका जीरो हो जाएगा। इसी टाइप से अगर बात करें f z is equal to cos z, है ना, तो हम जानते हैं कि यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, two n plus one pi by two, clear है कि हमारे पास जितने भी पाई बाई टू अल्टीमेटली जितने भी पाई बाई टू आएंगे यहाँ पे, like pi by two, three pi by two, है ना, वो सभी पे फंक्शन क्या हो जाएगा हमारे पास, जीरो हो जाएगा। तो वो उसका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब बात होती है यहाँ पे कि ऑर्डर ऑफ जीरो कैसे निकालते हैं, right. Order of zero is very important, है ना। तो वैसे आप देख रहे हो यहाँ पे कि अगर मैं आपको सामने बताऊं यहाँ पे कि इसका ऑर्डर निकालना, तो आप बोलोगे सर जेड स्क्वायर को जीरो रख दो तो z is equal to zero zero आ रहा है, तो सर इसका ऑर्डर टू हो जाएगा, है ना, टू ऑर्डर का जीरो, राइट। तो ये तो आपके सामने दिख रहा है कि टू ऑर्डर है, पर कुछ ऐसे कॉम्प्लिकेटेड फंक्शंस होते हैं जिसके बारे में हमें पता नहीं होता, तो हमें कैसे जीरो यहाँ पे निकालना होता है, राइट। तो ध्यान दीजिए, जब भी हमारे पास कोई फंक्शन दे रखा है तो वो फंक्शन में अगर z is equal to a is a zero of f z, then हम उस फंक्शन पे जीरो रखेंगे, फिर उसके डेरिवेटिव पे वो पॉइंट रखे देखेंगे जीरो हो रहा है, फिर उसके डबल डेरिवेटिव, ट्रिपल डेरिवेटिव, जिस डेरिवेटिव पे उस पॉइंट को रखने पर फंक्शन जीरो नहीं होगा वो डेरिवेटिव उसका ऑर्डर हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए यहाँ पे f z is equal to हमारे पास जेड स्क्वायर, हम इसका चेक कर रहे हैं, राइट। हम जानते हैं कि z is equal to zero पे ये फंक्शन क्या हो रहा है हमारे पास, जीरो हो रहा है, क्लियर है, है ना। फिर हम बात करेंगे इसका डेरिवेटिव निकालेंगे कि एफ डैश जेड, है ना, तो ये टू जेड आ रहा और उस पर भी फंक्शन जो वेरी जेड रखने पर क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है। फिर हम इसका डबल डेरिवेटिव निकालेंगे, राइट। डबल डेरिवेटिव पर हमारे पास इस फंक्शन की वैल्यू क्या आ रही, टू आ रही, और इसको जीरो रखने पर अब ये हमारे पास एफ डबल डैश जीरो जो हो रहा है वो नॉट इक्वल टू जीरो हो रहा है, मतलब इसका जो ऑर्डर होगा वो कितना होगा, इसके डेरिवेटिव के बराबर होगा, मतलब टू ऑर्डर का हमारे पास क्या होगा, जीरो होगा। This is the concept, right, है ना। जैसे हमारे पास यहाँ पे m प्लस वन ऑर्डर का जो डेरिवेटिव वो जीरो नहीं हो रहा उस पॉइंट पे, तो इसका जो ऑर्डर होगा वो m प्लस वन हो जाएगा। एक और एग्जांपल देखिए, z माइनस वन का होल स्क्वायर, तो हम जानते हैं z is equal to one इसका क्या होगा, जीरो होगा, राइट, क्योंकि वन पे जीरो हो रहा है, डेरिवेटिव पे वन रखा तो जीरो हो रहा है, पर जैसे ही डबल डेरिवेटिव करेंगे तो इसकी वैल्यू टू हो जाएगी, which is not equal to zero at z is equal to one. That's why the order of this function f z is two, right, है ना। Z is equal to one का यहाँ पे जो जीरो होगा वो ऑर्डर टू का होगा। इसी टाइप से हम बात करें यहाँ पे साइन uh, z के बारे में, है ना, कि अगर हमारे पास यहाँ पे f z is equal to sine z दे रखा है और आपसे पता लगाना कि किस ऑर्डर का जीरो होगा यहाँ पे, राइट। तो हम जानते हैं कि हम यहाँ पे पता करेंगे, इसको जीरो पुट करेंगे, राइट। तो sine z is equal to हमारे पास क्या आ जाएगा यहाँ पे, साइन एन पाई आ जाएगा। तो z is equal to हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, एन पाई आ जाएगा। अब यहाँ पे एन हमारे पास इंटीजर होता तो हमारे पास बहुत सारे जीरोस मिलेंगे आपको यहाँ पे, है ना, जीरो मिलेगा, पाई मिलेगा, टू पाई मिलेगा, थ्री पाई। तो आपसे पूछा जाए कि कोई भी जीरो हमें मिलेगा वो किस ऑर्डर का होगा। मान लीजिए हमने यहाँ पे n is equal to one रख लिया, है ना, तो हमारे पास z is equal to pi इसका एक जीरो मिल गया। अब आपको पता लगाना है कि z is equal to pi किस ऑर्डर का जीरो है, तो हमें कुछ नहीं करना, हमें इसका सबसे पहले f पाई रख के देखो, तो हम जानते हैं साइन पाई क्या होता है, जीरो होता है, राइट। फिर हम क्या करेंगे, इसका डेरिवेटिव निकाल लो एफ जेड डैश जेड का, है ना, इसका डेरिवेटिव निकाल के देखो कितना रहा है यहाँ पे, कॉस जेड आ रहा, राइट। अब इस डेरिवेटिव पे इसकी वैल्यू जीरो रख के देखो तो कॉस पाई आएगा और कॉस पाई की वैल्यू क्या आती है, माइनस वन आती है, which is not equal to zero, मतलब इसका जो ऑर्डर होगा वो वन होगा। मतलब जितने भी हमारे पास pi, two pi, three pi, four pi जितने भी आएंगे हमारे पास इसके जीरोस, उन सब का ऑर्डर क्या होगा, वन होगा, राइट। ये ध्यान देने की जरूरत है। मतलब हमारे पास सिंपल जीरो मिलेंगे ना। अगर हमारे पास किसी का ऑर्डर वन होता है, जीरो का ऑर्डर वन होता है, या आगे मैं पोल भी बताऊंगा उसका ऑर्डर वन होता है, तो उसको हम बोलते हैं सिंपल जीरो या सिंपल पोल, राइट। तो ध्यान देने की आवश्यकता है। आगे बढ़ते हैं, इसमें बात करेंगे रेगुलर पॉइंट क्या होता है ना। रेगुलर पॉइंट का मतलब ये होता है, a point z is equal to a is called regular point of f z for f z if f is analytic at point A. जिस पॉइंट पर फंक्शन एनालिटिक होता है वो सभी पॉइंट जो होते हैं वो रेगुलर होते हैं, राइट, है ना। For example f z is equal to e की पावर जेड, इसमें ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, this function is regular for entire plane C, है ना। हर पॉइंट पर ये जो ई की पावर जेड होता है ये क्या होता है, एनालिटिक होता है। कोई भी ऐसा पॉइंट नहीं होगा जहां पर ये फंक्शन एनालिटिक नहीं होगा, राइट। तो ये हमारे पास क्या होगा, every point of this A belongs to C is analytic of f z, तो इसका जो फंक्शन होगा ये हमारे पास क्या होगा, इसका हर पॉइंट जो होगा वो रेगुलर पॉइंट होगा, और इस टाइप की जो फंक्शन होता है उसको हम इंटायर फंक्शन बोलते हैं, right. If f z is entire function then the every complex number is regular point of the function. जैसे ई की पावर जेड है, साइन जेड है, कॉस जेड है ना, तो ये जितने भी फंक्शंस होते हैं ये सब क्या होते हैं हमारे पास इंटायर फंक्शन होते हैं। पॉलिनोमियल ले लीजिए आप, ये भी हमारे पास इंटायर फंक्शन होता है, क्योंकि ये हर पॉइंट पर ये फंक्शन क्या होता है एनालिटिक होते हैं, उनका जो हर पॉइंट होता है वो हमारे पास क्या होता है रेगुलर पॉइंट होता है, राइट। अब बात करते हैं सिंगुलर पॉइंट, इसका जस्ट उल्टा। सिंगुलर पॉइंट का मतलब होता है कि वो पॉइंट जहां पर फंक्शन एनालिटिक नहीं होता है, राइट। पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि सिंगुलर पॉइंट के लिए फंक्शन का एनालिटिक होना जरूरी है, है ना। मतलब एक हर फंक्शन लाइक फंक्शन एनालिटिक है पर उसके पर्टिकुलर पॉइंट पर फंक्शन जो है वो लाइक एनालिटिक नहीं हो, राइट, डिफाइन नहीं हो, तो वो हमारे पास क्या होता है सिंगुलर पॉइंट होता है, right. A point z is equal to a is called a singular point of f z if f z is not analytic at point a, right. तो अगर किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर फंक्शन एनालिटिक नहीं होता है तो वो जो पॉइंट होता है वो हमारे पास क्या होता है सिंगुलर uh, पॉइंट होता है। जैसे f z is equal to one by z, या मैं आपके सामने एक और एग्जांपल देता हूं कि f z is equal to one upon z minus one. तो हम जानते हैं कि z is equal to one पे ये फंक्शन डिफाइन नहीं होगा, मतलब ये पॉइंट जो होगा ये इसका सिंगुलर पॉइंट होगा, बाकी इस पॉइंट को छोड़कर सब जगह ये फंक्शन जो होता है ये क्या होता है हमारे पास एनालिटिक होता है, है ना। तो ये हमारे पास क्या होगा z is equal to one, इसका क्या हो जाएगा सिंगुलर पॉइंट हो जाएगा, राइट। और इसके अलावा जितने भी पॉइंट होंगे वो सब क्या होंगे इसके रेगुलर पॉइंट होंगे, राइट, है ना। So f z is equal to one by z, तो हम जानते हैं z is equal to zero पे डिफाइन नहीं होता, मतलब ये इसका क्या हो जाएगा सिंगुलर पॉइंट हो जाएगा। जैसे टेन जेड की बात करें, राइट, है ना, तो टेन जेड की बात करें तो हम जानते हैं टेन जेड कब डिफाइन नहीं होता, जब पाई बाई टू पे होता है डिफाइन नहीं होता, क्योंकि टेन हमारे पास पाई बाई टू जो होता है वो हमारे पास क्या हो जाता है इसमें इनफाइनाइट हो जाता है, राइट, है ना। तो two n plus one pi by two है ना, जितने भी हमारे पास ओड पाई बाई टू होंगे, जैसे पाई बाई टू है, थ्री पाई बाई टू है, फाइव पाई बाई टू है ना, तो ये सब इसके क्या होता है सिंगुलर पॉइंट हो जाते हैं ना, जहां पर फंक्शन की वैल्यू इनफाइनाइट आ जाती है, राइट, मतलब वो डिफाइंड नहीं हो, वो हमारे पास क्या होते हैं स्टूडेंट सिंगुलर पॉइंट होते हैं। क्लियर है, बात करेंगे आगे। अब ये classification is very important, right. अब Singularity होती क्या है स्टूडेंट, दो टाइप की होती है, one is isolated singularity, second one is non isolated singularity, है ना। आइसोलेटेड का मतलब होता है कि जिसमें फाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स होते हैं ना, है ना, ठीक है। आइसोलेट का मतलब होता है हमारे पास नॉर्मली यहाँ पे तीन टाइप के Singularity होती है, one is removable singularity, second one is pole and third one is essential singularity, right. और Non-Isolated Singularity होती है ये सिर्फ हमारे पास एक टाइप की होती है, तो मैं अभी दो क्लासेस ले, लेके आने वाला हूँ, एक में ये तीनों समझाऊंगा और हो सकता है कि इसमें मैं दो क्लास ले लूँ क्योंकि रिमूवेबल और पोल और असेंशियल अपने आप में थोड़े बड़े टॉपिक है, तो हो सकता है कि मैं इसमें दो से तीन क्लास लूँ और इसमें एक क्लास लूँगा, राइट। तो ये पूरा मैं आपको समझाने वाला हूँ। और आज आज थोड़ा सा मैं आपके इंट्रोडक्शन दूंगा कि आइसोलेटेड Singularity क्या होती है और Non-Isolated Singularity क्या होती है, राइट, है ना। तो अपन वन बाय वन अभी यहाँ पे डिस्कस करते हैं, हल्का सा आइडिया दूंगा बिकॉज नेक्स्ट जो अपकमिंग क्लास उसमें पूरा एक्सप्लेन करूंगा कि क्या होता है, राइट। अब बात करते हैं आइसोलेटेड Singularity क्या होती है। A singular point z is equal to a is said to be isolated singularity of f if f z is analytic in some deleted neighbourhood of a। मतलब हमारे पास किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर फंक्शन एनालिटिक नहीं हो, बाकी उसके नेबरहुड में फंक्शन क्या हो जाए, एनालिटिक हो जाए, तो वो हमारे पास क्या होता है, isolated singularity होता है, राइट, है ना। मान लीजिए जैसे हमारे पास इस पॉइंट पर तो फंक्शन एनालिटिक है, पर इसके नेबरहुड में हमारे पास जो फंक्शन है, मतलब यहाँ पे एनालिटिक नहीं पर इसके नेबरहुड में क्या हो जाए, फंक्शन एनालिटिक हो जाए, राइट, तो वो हमारे पास क्या होता है, isolated singularity. For example one by z है ना, तो हम जानते हैं कि z is equal to zero जो होगा वो क्या होगा, इसका सिंगुलर पॉइंट होगा, पर जीरो के आसपास में जितने भी नेबरहुड में पॉइंट होंगे, मान लीजिए वन पॉइंट फाइव ले लीजिए, पॉइंट थ्री ले लीजिए, तो उस सभी पॉइंट पर ये फंक्शन क्या होगा, एनालिटिक होगा, राइट। खाली एक पॉइंट पर नहीं हो रहा, बाकी सभी पॉइंट पर क्या हो रहा है, एनालिटिक हो रहा है, राइट। मतलब फाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट पर फंक्शन एनालिटिक नहीं हो, मतलब सिंगुलर पॉइंट हो, तो वो हमारे पास क्या होता है, isolated singularity होती है, राइट, है ना। तो z is equal to zero पे फंक्शन क्या हो रहा है, यहाँ पे सिंगुलर हो रहा है, बाकी सभी पॉइंट पर हमारे पास फंक्शन क्या हो रहा है, एनालिटिक हो रहा है, इसलिए यहाँ पे जो एफ वन बाई जेड होगा, यहाँ हमारे पास जो singularity होती है क्या होती है, आइसोलेटेड होती है। और ये वन बाई जेड में z is equal to zero क्या होता है, पोल होता है, और पोल जो होता है वो isolated singularity का टाइप होता है। ये मैं आपको अपकमिंग वीडियो में बताने वाला हूँ, तो परेशान मत होइए, just it's just introduction of this topic, ताकि एक बार आपके दिमाग में घुस जाए, फिर आगे जब मैं पढ़ाऊंगा तब आपको बहुत अच्छा समझ में आएगा। So don't worry about that, right, है ना। तो यहाँ पे जो z is equal to zero होगा वो हमारे पास क्या होगा, isolated singularity होगा, राइट, क्योंकि इसको छोड़ के बाकी सभी पॉइंट पर फंक्शन हमारे पास क्या है, यहाँ पे एनालिटिक है, राइट। अब बात करते हैं यहाँ पे एक और एग्जांपल, एक और एग्जांपल देखो, isolated singularity में तीन टाइप होती है, one is pole, second one is removable singularity and third one is called isolated singularity, है ना, isolated essential singularity, राइट। अब essential singularity क्या होता है, it is called limit point of zeros, right, है ना। जैसे साइन वन बाई जेड है ना, तो साइन वन बाई जेड में जैसे आप जीरो रखोगे, है ना, इसमें सॉरी, है ना, जैसे आप यहाँ पे क्या रखोगे, इसको जीरो रखोगे, है ना, तो हम जानते हैं sine one by z is equal to zero रखेंगे तो हम जानते हैं इसकी वैल्यू होती है साइन एन पाई, राइट। इसका मतलब ये होगा कि one by z is equal to n pi हो जाएगा, है ना। तो z is equal to हमारे पास क्या होगा, वन अपॉन एन पाई होगा। तो ये जो एन टेंड्स टू इन्फिनिटी पे इसकी वैल्यू z की वैल्यू क्या आएगी हमारे पास, जीरो आएगी। मतलब ये हमारे पास लिमिट पॉइंट ऑफ जीरोस है, क्योंकि जैसे एन टेंड्स टू इन्फिनिटी दे रहे हो तो ये जीरो पे जा रहा, मतलब ये लिमिट पॉइंट ऑफ जीरो, और जब भी लिमिट पॉइंट ऑफ जीरोस होता है वो हमारे पास क्या होता है, नॉन आइसोलेटेड essential singularity होती है। अगर यही क्वेश्चन हमारे पास ऐसा होता, one upon sine one by z होता है ना, तो ये हमारे पास जीरो रखने पर लिमिट पॉइंट ऑफ पोल हो जाता, तो वो हमारे पास नॉन आइसोलेटेड essential singularity होती है। ये मैं आपको मैं बताना चाहता हूँ, परेशान मत होइए, आने वाली जो भी अपकमिंग दो से तीन चार वीडियोस हैं उसमें सब टॉपिक कवर करने वाला हूँ। ये जस्ट एक इंट्रोडक्शन क्लास है, राइट, सो बिल्कुल परेशान मत होइए, राइट, है ना। तो ये जस्ट बता रहा हूँ आपको यहाँ पे, है ना। तो जब भी लिमिट पॉइंट ऑफ जीरोस होता है वो हमारे पास नॉन आइसोलेटेड essential singularity होती है, और लिमिट पॉइंट ऑफ पोल होता है वो हमारे पास नॉन आइसोलेटेड essential singularity होती है, है ना। तो non isolated essential singularity, non isolated singularity का मतलब क्या होता है, a point z is equal to z, z is equal to a Is not an isolated singularity. अगर बाई चांस आइसोलेटेड नहीं है, मतलब ना तो वो रिमूवेबल है, ना वो पोल है, ना वो असेंशियल है। अगर कोई ऐसी Singularity जो है तो है पर इन तीनों के अलावा है, तो वो हमारे पास क्या होती है, Non-Isolated Singularity होती है, है ना। A point z is equal to z a is not a isolated singularity of f z, then z is, uh, z is equal to a is called non isolated singularity of f z. और मैं बताऊंगा आपको मेरी आने वाली क्लासेस के अंदर, राइट। अब आपसे पूछा जा रहा है कि which of the following points are the isolated singularity of f z. आपसे पूछा जा रहा है आइसोलेटेड कौन सी है, तो एक तो z is equal to one पे हमारे पास ये नहीं हो रहा और एक z is equal to zero पे नहीं हो रहा, राइट। तो जीरो और वन जो दो पॉइंट होंगे हमारे पास, इन दोनों पे यहाँ पे जो Singularity होगी वो हमारे पास क्या होगी, isolated singularity होगी, क्योंकि इनके अलावा इनके नेबरहुड में फंक्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, एनालिटिक हो जाएगा। मतलब z is equal to one के अलावा बाकी सभी पॉइंट पर ये फंक्शन डिफाइन होगा, जीरो के अलावा बाकी सब पर ये फंक्शन क्या होगा, डिफाइन होगा। तो ये हमारे पास क्या होगा, isolated singularity होगी, जीरो और वन इसका क्या होगा, आंसर होगा, राइट। इस टाइप से आपसे पूछा जा रहा है कि the order of, uh, zero of f z, uh, z power four, तो इसमें हम जानते हैं कि f z is equal to z फिर से सामने दिख रहा है, सामने दिख रहा है इसका आंसर फोर आएगा, है ना, सामने दिख रहा है इसके पास आंसर फोर आएगा। पर अगर देखना चाहें तो कैसे भी कर सकते हैं, z is equal to zero रख के देखिए आप, राइट, तो हम जानते हैं कि जीरो आएगा, है ना। फिर इसको डिफ्रेंशिएट करिए, है ना, एक बार एफ डैश जेड निकालिए तो ये आएगा हमारे पास three z cube, sorry four z cube. फिर हम इसका डबल डेरिवेटिव निकालेंगे, राइट, तो f z double dash is equal to ये होगा हमारे पास ट्वेल्व जेड स्क्वायर। फिर इसका हम ट्रिपल डेरिवेटिव निकालेंगे, राइट, तो triple derivative z is equal to हमारे पास क्या आएगा, शून्य पे आएगा ट्वेंटी फोर जेड, और इसका फोर्थ ऑर्डर डेरिवेटिव निकालेंगे तो हम जानते हैं ये हमारे पास आ जाएगा ट्वेंटी फोर, है ना। तो इसमें यहाँ पे हम जैसे जीरो रखेंगे तो ये f dash zero is equal to ये भी जीरो हो जाएगा हमारे पास, है ना, ठीक है ना, ठीक है। और जब हम डबल डैश डेरिवेटिव जीरो रखेंगे तो ये भी हमारे पास जीरो हो जाएगा। इसमें ट्रिपल डैश डेरिवेटिव जीरो रखेंगे तो भी ये हमारे पास जीरो हो जाएगा। पर जैसे ही हम इसका फोर्थ ऑर्डर डेरिवेटिव रखेंगे जीरो तो ये ट्वेंटी फोर आएगा, which is not equal to zero. इसका मतलब इसका जो ऑर्डर होगा वो फोर होगा, है ना, जो भी इसका डेरिवेटिव होगा वो इसका क्या हो जाएगा, ऑर्डर होगा, right. So C option is correct. तो स्टूडेंट ये मैंने कुछ हल्का सा आइडिया दिया आपको। तो आज मैंने आपके सामने जस्ट क्लासिफिकेशन बताया, दो टाइप की Singularity होती है, one is isolated, second one is non isolated singularity. Isolated में हमारे पास पोल होता है, जीरो होता है, सॉरी पोल होता है, रिमूवेबल होता है और असेंशियल होता है, और नॉन आइसोलेटेड एक अलग टाइप की होती है जो आइसोलेटेड नहीं होती, राइट। तो मेरी जो अपकमिंग क्लास है, जो नेक्स्ट क्लास आने वाले, उसके अंदर मैं आपको वन बाय वन एक एक पॉइंट को डिस्कस करने वाला हूँ, राइट। सो लास्ट में मेरी ये जो complex analysis की पूरी प्लेलिस्ट है जिसमें मैंने सब टॉपिक समझा रखा है वो आप देख सकते हैं। इसमें ये मेरा नया वाला चैनल है जिसमें मैंने बहुत अच्छी ShortTrick की वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ, तो ये भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये मेरा नया चैनल, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, और ये मेरा पुराना चैनल जहाँ पर आप हायर मैथ्स की वीडियोस देख सकते हैं। So thank you so much. और कैसी लगी वीडियोस प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए, लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।